हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में साग मीट कैसे बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और ज़्यादातर हम घर में साग मीट बनाते हैं उसमें अच्छा कलर नहीं आता है, अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो आज मैं आपको हर वो सीक्रेट टिप्स बताऊंगा जिससे आपका साग मीट एकदम कलरफुल बनेगा और बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। तो सबसे पहले एक पैन में पानी को बॉईल कर लीजिए और एक गुच्छी आपने पालक की लेनी है, अच्छी तरह से धो के उसको बॉईल करने के लिए डाल देना है। सात से आठ आपने हरी मिर्च भी ऐड कर देनी है साथ में। अब पालक को आपने कितनी देर बॉईल करना है, गैस की फ्लेम हाई कर दीजिए। जैसे एक बॉयल आ जाएगा गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इसको जल्दी से छान लीजिए। और एक बाउल में आपने थोड़ा सा पानी डाल के उसके साथ बर्फ़ मिक्स करके रखनी है और इस पालक को आपने बर्फ़ में डाल देना है। इससे क्या होगा, पालक का कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा और पालक का जो कलर है एकदम ग्रीन आएगा। ये देखिए पालक हमारा अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। इसके बाद हम इसको दोबारा से छान लेते हैं और इसके बाद आपने इसको ग्राइंड करना है। तो यहाँ मैंने मिक्सी ग्राइंडर जार लिया है, इसमें हम पालक ऐड करेंगे। तो इसके साथ में आपने ना पानी नहीं ऐड करना है, इसको थोड़ा निचोड़ के डालना है और साथ में आपने हरा धनिया डालना है। तो 100 ग्राम आप इसमें हरा धनिया ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा आप इसमें मिंट का यूज़ कर सकते हैं, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो थोड़ा ही मिंट डालना है आपने और इसको ग्राइंड कर लीजिए। तो पानी का यूज़ नहीं करना है ज़्यादा, पानी ज़्यादा डालेंगे इसको बहुत ही ज़्यादा देर तक पकाना पड़ता है। कि देखिए इस तरह से आपने पालक का थिक पेस्ट बना के रखना है। अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए होगा, तो यहाँ पे मैंने 50 ग्राम अदरक लिया है और 50 ग्राम ही हम लहसुन का यूज़ करेंगे। और लहसुन को मैंने बिना छीले ही डाल दिया। देखिए मिक्सी ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसको पीस लेते हैं। तो ये देखिए दो मिनट में आपका अदरक लहसुन का पेस्ट भी बन जाएगा। और एक किलो तीन सौ ग्राम यहाँ पे मैंने मटन लिया है, इसमें चाम भी है, नली भी है, साथ में बोनलेस पीसीज हैं। तो मटन को मैंने एक बार धो लिया था, धोने के बाद मैंने इसको छन्नी के ऊपर रख दिया है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और इसके बाद हमें प्याज चाहिए होगा, तो यहाँ पे मैंने 400 ग्राम प्याज लिया है। और प्याज को या तो आप चॉप कर लीजिए या फिर आप इसको लंबा लंबा काट लीजिए। और यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है, उसमें 150 एम एल आपने सरसों का तेल ऐड करना है। सरसों के तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा इसके बाद आपने एक छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड करना है। नमक से इसकी कच्ची जो स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। इसके थोड़े से खड़े मसाले ऐड करेंगे, दो तेज़पत्ता, दो बड़ी इलायची, तीन आपने इसमें छोटी इलायची ऐड करनी है, 10 से 12 काली मिर्च और 5 से 6 आप इसमें लौंग ऐड कर दीजिए। और एक टुकड़ा आपने इसमें दालचीनी ऐड करनी है, साथ में थोड़ी सी आप इसमें जावित्री भी डाल सकते हैं। खड़े मसालों के साथ मटन पकेगा ना, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में मसालों को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। जैसे मसाले थोड़े गर्म हो जाएंगे, दो छोटे चम्मच आपने इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन या कूटा हुआ लहसुन डालना है। अगर सरसों के तेल की थोड़ी बहुत कच्ची स्मेल रह जाए तो लहसुन डालने से वो ख़त्म हो जाती है। तो लहसुन को अच्छी तरह से पका लीजिए।
इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में प्याज को आपने अच्छी तरह से पका लेना है जब तक प्याज में थोड़ा कलर चेंज होना शुरू ना हो जाए। और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। तो ये देखिए प्याज का कलर यहाँ पे थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। तो जो पेस्ट मैंने सारा बना के रखा था सारे का सारा पेस्ट इसमें ऐड कर देते हैं। तो जब भी आप कोई भी नॉनवेज डिश बनाते हैं उसमें आपने अदरक लहसुन के पेस्ट का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा करना होता है, उससे अच्छा टेस्ट आता है। और अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से पका लीजिए। अब पता कैसे चलेगा पेस्ट पक चुका है? जब हमारा प्याज ना दानेदार होना शुरू हो जाएगा तो समझ लीजिए आपका जो पेस्ट है अच्छी तरह से पक चुका है। देखिए इसके बाद आधा चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर और साथ में आधा चम्मच आपने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है और गैस की फ्लेम एकदम लो कर देंगे। एकदम लो फ्लेम में आपने हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर को थोड़ा सा पका लेना है। इससे मटन में ना अच्छा कलर आएगा, हमारा मटन जो डार्क नहीं होगा। और इसके बाद हम इसमें मटन ऐड कर देते हैं और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। हाई फ्लेम में आपने मटन को पकाना शुरू कर देना है। कम से कम दो से तीन मिनट तक गैस की फ्लेम हाई रखेंगे ताकि सारा मटन जो है वो जल्दी से गर्म हो जाए। और मटन को अपना ऊपर से नीचे पलटी करते रहना है ताकि मटन जो है कढ़ाई से ना चिपके। तो ये देखिए मटन अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इसके बाद गैस की फ्लेम एकदम लो कर देंगे, ऊपर से कवर करके कम से कम 10 मिनट तक इसको पकने दीजिए। और 10 मिनट तक आप मटन को कवर करके पकाएंगे ना, बीच बीच में आपने पलटा चलाते रहना है ताकि मटन कढ़ाई से ना चिपके। और उसके बाद 2 से 3 मिनट तक आप हाई फ्लेम में इसकी भुनाई कर लीजिए। तो ये देखिए मटन का जो मॉइस्चर है बिल्कुल कम हो चुका है। इसके बाद आप इसमें एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर दीजिए और साथ में धनिया पाउडर ऐड करना है। डेढ़ चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर डालना है, थोड़ा सा आपने इसका ज़्यादा यूज़ करना है। एक चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कर दीजिए, कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया है। और आधा चम्मच आपने इसमें garam masala powder ऐड करना है। आप डालना चाहें इसमें थोड़ा सा मीट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे खड़े मसालों का और गरम मसाले का यूज़ किया तो मीट मसाला मैं नहीं डाल रहा हूँ। और गैस की फ्लेम लो रखेंगे, मसालों को हल्का सा पका लीजिए। फिर मसाले जले ना तो इसके लिए आपने इसमें दही ऐड करना है। तो 150 ग्राम आप इसमें दही ऐड कर दीजिए और दही को आपने अच्छी तरह से बिस्कर से ना फेंट के डालना है। उससे क्या होता है, दही कर्डल नहीं होती है, फटती नहीं है। और गैस की फ्लेम आप हाई कीजिए। हाई फ्लेम में आपने दही को पहले अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। ये देखिए दही में बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। अब मटन को कभी भी जल्दी पकाना हो आप इसमें थोड़ा सा जायफल डाल दीजिए। देखिए आधा जायफल है यहाँ पे, तो ये पूरा नहीं डालना है आपने, इसमें से भी आधा ही यूज़ करेंगे। इससे क्या होता है मटन ना बहुत ही जल्दी गल जाता है। देखिए इतना पीस मैंने इस पर बचा लिया है। तो जायफल को भी अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए।
अब आपने ना गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में कम से कम 10 मिनट तक आपने दही के साथ मटन को पकने देना है। तो फिर से आप ऊपर से कवर कर दीजिए और कवर करके 10 मिनट तक आप इसको पकने दीजिए। इससे क्या होगा, दही का जो अपना टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाएगा और जो हमने इसमें मसाले ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे, अच्छे से पक जाएंगे। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है। हाई फ्लेम में आपने मटन को दही के साथ तब तक पकाना है जब तक इसमें जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो ये देखिए आप देख सकते हैं अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया है। अब आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो गर्म पानी का यूज़ करना है, ठंडा पानी डालना है। लगभग एक लीटर आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए। तो जिस पानी में हमने पालक को बॉयल किया था आप उस पानी का यूज़ कर सकते हैं मटन को पकाने के लिए। और देखिए मटन को अच्छी तरह से मैंने पानी के साथ मिक्स कर लिया है। अब हम इसको जल्दी पकाएंगे। जल्दी कैसे पकाना है, इसको ना कुकर में डाल देते हैं ताकि हमारा जो मटन है 12 से 15 मिनट में पक जाए। अगर आप इसको ओपन में पकाना चाहें ओपन में पका सकते हैं। ओपन में पकाने के लिए आपको इसको ना 35 से 40 मिनट का टाइम लग जाएगा। वैसे ही हमें 30 मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए। तो देखिए मटन को मैंने कुकर में डाल दिया है, ऊपर से कवर कर दीजिए और 12 से 15 मिनट तक आप इसको पकने दीजिए। इतनी देर में मटन अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। गैस की फ्लेम आपने एकदम लो रखनी है, तेज़ गैस में नहीं पकाना है। और उसी कढ़ाई को मैंने थोड़ा सा धो लिया है। एक चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे गर्म हो जाए एक छोटा चम्मच आपने इसमें बारीक कटा लहसुन ऐड करना है। तो जब भी साग मीट बनाए लहसुन का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है यहाँ पे। और लो फ्लेम में आप लहसुन को थोड़ा सा पका लीजिए। इसके बाद आपने पालक का पेस्ट ऐड कर देना है इसमें और पानी का यूज़ नहीं करना है आपने इसमें। पानी डालेंगे पालक को बहुत ज़्यादा टाइम तक पकाना पड़ेगा और ज़्यादा टाइम तक पालक को पकाएंगे उससे पालक का कलर डार्क हो जाता है। तो गैस की फ्लेम हाई कर दीजिए और हाई फ्लेम में पहले पालक को अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए और तब तक आपने पालक को पकाना है जब तक पालक अच्छी तरह से फ्राई ना हो जाए। तो कितना टाइम लगेगा, पाँच से छः मिनट में आपका जो पालक है वो अच्छी तरह से भून जाएगा, अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए पालक को अच्छी तरह से मैंने पका लिया है, तभी इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो पाता है। तो इस तरह से पालक को आपने ज़रूर पकाना है। और यहाँ पे देखिए बारह मिनट तक मैंने मटन को पका लिया एकदम लो फ्लेम में। अब इसके बाद आपने मटन का एक पीस ना चेक कर लेना है, देख लेना है मटन पका है या कच्चा है। अगर आपको लगता है मटन कच्चा है दो से तीन मिनट तक फिर से आप इसको कवर करके पका सकते हैं। बट ये देखिए मटन जो है एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो इससे ज़्यादा आपने मटन को नहीं पकाना है, इससे ज़्यादा मटन को गला देंगे तो अभी हमारा जो मटन है ना पालक के साथ भी पकेगा आठ से दस मिनट तक। उससे क्या होगा, ग्रेवी के अंदर मटन का अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए सारा मटन मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से मटन को ना पालक के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेते हैं और आप इस मटन को इस तरह से पकाएंगे ना एकदम ज़बरदस्त कलर आएगा। कि देखिए यहाँ पे बॉयल आ चुका है ग्रेवी में, ऊपर से कवर कीजिए, कम से कम पाँच मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम में पकने दीजिए ताकि जो पालक की ग्रेवी है ना उसमें अच्छा फ्लेवर आ जाए मटन का। और इसके साथ में आधा चम्मच आपने इसमें कसूरी मेथी भी ऐड करनी है रोस्ट की, उसको क्रश करके डालिए और कसूरी मेथी को अच्छी तरह से मटन के साथ मिक्स कर लीजिए। अब फिर से ऊपर से कवर कीजिए और पाँच मिनट तक इसको लो फ्लेम में पकने दीजिए।
लो फ्लेम में पकाएंगे, उससे जो हमने इसमें जितना भी ऑयल यूज़ किया है ना वो ग्रेवी के ऊपर आना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए ग्रेवी ने यहाँ पे अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया है और मटन भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं रोटी, नान, लच्छा पराठा के साथ। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Okay friends, thank you.